नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि सीजी व्यापम टॉपर आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए योगेंद्र साहू क्लासेस ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और सीजी व्यापम टॉप करने वाले योगेंद्र सर सीजीपीएससी और सीजी व्यापम के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएं। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu classes app to be the best, learn from the best.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Yogendra Sahu classes first rank को और करें अपने सी जी व्यापम सी जी पी एस सी का सपना साकार। Download the app now.
Hello everyone, आप सभी का स्वागत है Yogendra Sahu Online Classes के यूट्यूब चैनल पे। एंड मैं आपका होस्ट सौरभ देवांगन आपका तहे दिल से हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो जैसा आपको पता है कि हम यहां पर एमसीक्यूज़ के सीरीज़ पे थे, कंप्यूटर का हम लोग, अ, सब्जेक्ट लेकर चल रहे हैं। तो हम यहाँ पर ये तीसरा वीडियो होगा कंप्यूटर का एंड Introduction Of Computer का भी तीसरा वीडियो होगा। जैसा कि मैंने आपको बोला था कि Introduction Of Computer का थोड़ा लॉन्ग वीडियो हो सकता है, तो इस आने वाले जो भी वीडियोस होंगे ना उनको ध्यान से सुनिएगा। इससे पहले हमने दो वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, अगर आपने वो दो वीडियो नहीं देखा है तो आप जाकर ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि जैसा मैं हर बार बोलता हूँ कि व्यापम अपने जो भी क्वेश्चंस ले रहा है वो कई बेसिक लेवल के भी क्वेश्चंस ले रहा है, लेकिन उसके साथ साथ आजकल वो एडवांस लेवल के भी क्वेश्चंस ले रहा है। तो जो कंप्यूटर बैकग्राउंड के होते हैं ना उनके लिए वो काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है, लेकिन जो नहीं होते उनके लिए काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। और आप जानते होंगे कि अगर हम एग्ज़ाम दे रहे हैं, अगर हम जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो एक एक नंबर है ना हमें जॉब दिला भी सकता है और हमसे जॉब छीन भी सकता है। तो कंप्यूटर काफ़ी ईजी सब्जेक्ट है, बस आपको एक बार दो बार पढ़ना ही है और एमसीक्यूज अगर आप देखेंगे अच्छे से तो आपका कंप्यूटर का जो सब्जेक्ट है उसका बेसिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा और एडवांस भी आप सीख लेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चंस देखते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम पीढ़ी पीढ़ी वाले भी क्वेश्चंस कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि ये जो भी मतलब जैसे निर्वात ट्यूब लिखा हुआ है, है ना, तो कौन सी पीढ़ी में आया, तो पीढ़ी पीढ़ी को लेकर थोड़ा कंफ्यूज मत होना, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उस हिसाब से आपको समझना सीखना है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। निर्वात ट्यूब, वैक्यूम ट्यूब का उपयोग कब से किया गया था? प्रथम पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी या चतुर्थ पीढ़ी। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर्स 1945 से 1956, इस पीढ़ी को कोमपुत्र के निर्वात, ठीक है, को म्यूट क्या लिखा हुआ है, कोमपुत्र, ये कैसा वर्ड है यार, कोमपुत्र, ये शायद टाइपिंग मिस्टेक के निर्वात नली का प्रयोग किया गया था। क्या का? वैक्यूम ट्यूब का।
कब की बात है ये? प्रथम पीढ़ी की बात की जा रही है, आ, किया गया था क्योंकि यही उस उस समय का सबसे तेज इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस था। इस पीढ़ी के कंप्यूटर गणना करने के लिए मिली सेकेंड लिया करते थे। तो कब की बात है? निर्वात ट्यूब मतलब वैक्यूम ट्यूब की बात है, तो प्रथम पीढ़ी की बात आएगी ही आएगी, ठीक है। अगला देखते हैं, कंप्यूटर जनरेशन का वन से फाइव का सही अनुक्रम चुने। अब देखते हैं यहाँ पर क्या क्या है ऑप्शन में हमारे पास। वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर, एकीकृत circuit, V L S I microprocessor, U L S I microprocessor, ठीक है। उसके साथ साथ ट्रांजिस्टर वैक्यूम ट्यूब, एकीकृत circuit, V L S I microprocessor, ठीक है, यू एल एस आई और माइक्रो प्रोसेसर है। उसके साथ है transistor vacuum tube, U L S I microprocessor, एकीकृत circuit, V L S I microprocessor. उसके बाद अगला है वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर, एकीकृत circuit, U L S I microprocessor और V L S I microprocessor. <clears throat> आगे देखते हैं इसका क्या होगा आंसर। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि कंप्यूटर की जो पांच पीढ़ी थी उनका विवरण देख लेते हैं, ठीक है। तो पहले देखते हैं प्रथम पीढ़ी, ठीक है। पहली पीढ़ी कब थी? 1946 से लेकर 1959। इसमें क्या का यूज़ किया गया था? वैक्यूम ट्यूब का यूज़ किया गया था। देखो यहाँ पर आपको सारा डिटेल मिल जा रहा है, तो काफ़ी अच्छा है आंसर जो है ना, ये जो आंसर है ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आंसर है। मतलब इससे आपको समझ में आ जाएगा कब कंप्यूटर में क्या क्या यूज़ हुआ था, ठीक है। तो वैक्यूम ट्यूब, ठीक है। द्वितीय पीढ़ी है 1959 से लेकर 1965, जहां पर क्या यूज़ हुआ था? ट्रांजिस्टर तकनीक का पर आधारित था। तृतीय पीढ़ी क्या है? 1965 से लेकर 1971 एकीकृत परिपथ मतलब इंटीग्रेटेड सर्किट पर आधारित था। चौथी पीढ़ी है 1971 से लेकर 1980, इसमें वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन जिसको बोलते हैं VLSI microprocessor पर आधारित था वो। उसके बाद है पांचवी पीढ़ी 1980, ये अब तक चली आ रही है ULSI, ठीक है। इंटीग्रेशन इसको क्या बोलते हैं? Ultra large scale integration microprocessor पर आधारित, ठीक है। तो इसका आंसर होगा, अब जो समझ में आ गया, वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर, एकीकृत मतलब इंटीग्रेटेड, मतलब आई ये वाला जो था एकीकृत परिपथ, ये देखते हैं, ये मिल गया हमको आंसर, वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर, एकीकृत वाला। उसके बाद क्या था? VLSI, ठीक है। और उसके बाद क्या था? ULSI, ठीक है। वी के बाद यू आ गया यहाँ पर, ठीक है। ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं, पहला संक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर है, कौन कौन सा है? ENIAC, E D S A C, E D V A C या यूनिएक, यूनिवेक, ठीक है। देखते हैं E N I A C जिसको बोलते हैं ENIAC, electronic numerical integrator and calculator, पहला व्यवहारिक प्रयोग वाला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। इसमें वॉल्व वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था। इसका आविष्कार वर्ष 1946 में जे पी एकर्ट एवं जॉन माचली ने किया था, ठीक है। कब का है ये? पहला व्यवहारिक कौन सा था? E N I A C। भैया यहाँ पर हो आप, ए हमारा स्पेशल आंसर है।
VLSI और ULSI का प्रयोग आरंभ हुआ था। कब हुआ था? प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी। देखिए अभी आपने क्वेश्चन किया है तो आप आंसर भी दे सकते हैं, तभी आप देख लीजिए। VLSI और ULSI का प्रयोग चतुर्थ पीढ़ी फोर्थ जनरेशन में प्रारंभ हुआ था। ठीक है, तो ये आंसर आंसर होगा चतुर्थ पीढ़ी, फोर्थ जनरेशन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर की किस पीढ़ी में प्रोग्रामिंग के लिए यांत्रिकी मैकेनिकल भाषा का प्रयोग किया गया था? पहली, तीसरी, मतलब सी तो तीसरी होगा, दूसरी या चौथी। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। कंप्यूटर के विकास क्रम की अब तक कुल पांच पीढ़ियां हुई हैं। पहली पीढ़ी में प्रोग्रामिंग के लिए यांत्रिक भाषा मैकेनिकल, मैकेनिकल, मैकेनिकल लैंग्वेज का प्रयोग किया गया था। इनपुट के लिए इनमें पांच कार्ड, पंच कार्ड एवं पेपर टेप का उपयोग किया गया था और आउटपुट प्रिंटर के द्वारा, एक मिनट, हाँ, और आउटपुट प्रिंटर के द्वारा प्रिंट किया जाता था। ठीक है, तो इसका आंसर होगा, एक मिनट, क्या कंप्यूटर के विकास क्रम अब तो पांच पीढ़ी हुई है। पहली पीढ़ी थी प्रोग्रामिंग की यांत्रिक भाषाओं का प्रयोग किया गया था, मैकेनिकल, तो यहाँ पर है पहली, पहली पीढ़ी इसका आंसर होगा। ठीक है, आगे देखते हैं यूनिवेक, ठीक है, U N I V A C का विस्तृत रूप क्या है? Universal automatic computer, universal array computer, unique automatic computer, unvalued automatic computer. E B A का है हमारे पास, इनमें से कोई नहीं। चलिए ढूंढते हैं। यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर है, मतलब इसका आंसर यही है। ठीक है, एक मिनट, हाँ ये, ठीक है, U N I V A C का अर्थ है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, रोबोट व्यवसायिक अनुप्रयोगों के लिए पहला सामान्य उद्देश्य electronic digital computer design UNIVAC universal स्वचालित कंप्यूटर था। इस कंप्यूटर का उत्पादन संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए किया गया था। तो क्या है universal automatic computer, universal automatic computer ये इसका आंसर है। चलिए आगे देखते हैं। वाणिज्य प्रयोगों के लिए उपलब्ध कराया गया पहला कंप्यूटर था। एनिएक, यूनिएक, एडवेक या एटसैक। चलिए देखते हैं आगे। UNIVAC, UNIVAC universal automatic computer, ठीक है, तो आंसर हमको मिल गया। ठीक है, संयुक्त राज्य में निर्मित पहला व्यावसायिक कंप्यूटर था। इसे मुख्य रूप से जे प्रेसर एकर्ट और जॉन मैचेली द्वारा डिजाइन किया गया था, जो एनिएक के आविष्कारक थे। तो इसका आंसर मिल गया हमको यूनिवेक। ठीक है, ओके, आगे देखते हैं। IBM 7094 और IBM 1624 किस पीढ़ी जनरेशन का उदाहरण है? प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी या चतुर्थ पीढ़ी। देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। IBM 7094 और IBM 1620 द्वितीय पीढ़ी का उदाहरण है। कौन से पीढ़ी? द्वितीय पीढ़ी। मैंने आपको बोला था पीढ़ी पीढ़ी के बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, कंफ्यूज मत होना और इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको याद रखने की ज़रूरत है। चलिए आगे देखते हैं। प्रचालन तंत्र ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल कब हुआ?
प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी। चलो देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। प्रचालन तंत्र, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम का सर्वप्रथम प्रयोग द्वितीय पीढ़ी में किया गया था। कब किया गया था? द्वितीय पीढ़ी में किया गया था। ये द्वितीय पीढ़ी इसका आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑनलाइन सिस्टम का विकास हुआ था प्रथम पीढ़ी में, द्वितीय, तृतीय पीढ़ी में, सी आ गया यहाँ पर फिर से, द्वितीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी। चलिए इसका आंसर ढूंढते हैं। ऑनलाइन पद्धति, ऑनलाइन सिस्टम का विकास तृतीय पीढ़ी, थर्ड जनरेशन में हुआ था, तो इसका आंसर तृतीय पीढ़ी, ठीक है। आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं। कंप्यूटर किस माध्यम से आंकड़ों, डाटा का ग्रहण करता है? आउटपुट है ना, बी इसका है इनपुट, सी है ए और बी और डी भाई कहाँ नीचे चले गए आप, कोई बात नहीं, डी है इसका आकार, ठीक है। चलो देखते हैं। कंप्यूटर इनपुट युक्तियाँ इनपुट डिवाइस के माध्यम से आंकड़ों को ग्रहण करता है। किससे? इनपुट डिवाइस के माध्यम से आंकड़ों को ग्रहण करता है, तो आप इनपुट, इनपुट इसका आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर की शक्ति मापी जाती है बिट, बाइनरी, डिजिट या वर्ड लेंथ। देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। व्याख्या, कंप्यूटर की शक्ति वर्ड लेंथ द्वारा मापी जाती है। किसके द्वारा? वर्ड लेंथ के द्वारा। उच्च क्षमता वाले माइक्रो प्रोसेसर हैं, ठीक है, Pentium, Pentium Pro, Pentium two, Pentium two, sorry Pentium two और थ्री, इनमें से कोई नहीं। चलिए इसका आंसर ढूंढते हैं। Pentium, Pentium Pro, Pentium two, Pentium three, Pentium two उच्च क्षमता वाले माइक्रो प्रोसेसर हैं। तो सारा सही सब ही होगा, यहाँ पर दिया हुआ नहीं है, ठीक है। इनमें से कोई नहीं की जगह क्या होगा, इनमें से सभी होगा इसका आंसर, ठीक है। सॉरी इनमें सभी, मैं कोई नहीं पढ़ रहा हूँ यार, क्या यार, इनमें से सभी इसका आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम DBMS में डेटा की सामग्री और स्थिति किसके द्वारा परिभाषित की जाती है? Meta data, sub data, sequence data, multi dimensional data. Database management system DBMS में डेटा की सामग्री स्थिति मेटा डेटा द्वारा परिभाषित की जाती है। कि DBS में डाटा की सामग्री और स्थिति मेटा डेटा द्वारा की जाती है। किसके द्वारा? मेटा डेटा, मेरा डेटा, मेरा डेटा, मेटा डेटा, ठीक है। चलो ओके, आगे देखते हैं। किसी कारोबार में ग्राहक इन्वेंट्री तथा पे रोल रिकॉर्ड्स सबसे अच्छी तरह, ठीक है, डैश मतलब डैश मतलब खाली स्थान फाइल में स्टोर किए जाते हैं। डेटाबेस, वर्कशीट, दस्तावेज, डॉक्यूमेंट, प्रेजेंटेशन, इनमें से कोई नहीं।
देखते हैं, किसी कारोबार के ग्राहक इन्वेंट्री तथा रिकॉर्ड्स के सबसे अच्छी तरह से डेटाबेस फाइल में संचित स्टोर किया जाता जा सकता है। किसमें किया जा सकता है? डेटाबेस फाइल में संचित किया जा सकता है। ठीक है, डेटाबेस फाइल में संचित आंकड़ों स्टोर डाटा को किसी विशेष परि पद्धति का अनुसरण करते हुए किया हुए किया जाता है। इन आंकड़ों डाटा के आधार पर किसी प्रश्न का समाधान शीघ्रता से प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? एक मिनट, डेटाबेस, एक मिनट, हाँ, डेटाबेस फाइल के द्वारा संचित किया जाता है। इसका आंसर होगा डेटाबेस। ठीक है, ये इसका आंसर है। आगे देखते हैं, डेटा रूपांतरण के साथ क्या सच नहीं है? एक संस्करण से दूसरे संस्करण में अपग्रेड करना, एक लेगासी सिस्टम से दूसरा प्राप्त करना, अन्य मॉड्यूल से डेटा प्राप्त करना या अन्य मानक इंपॉर्टेंट प्रोग्राम का उपयोग कर सकता है। ठीक है, यह कर सकता है। ठीक है, दिए गए विकल्पों में अन्य मॉड्यूल में डाटा प्राप्त करना डेटा। ठीक है, हाँ, ये जो सी है उसका आंसर है। एक मिनट, हाँ, रूपांतरण के संबंध में सच नहीं है क्योंकि ये इस प्रक्रिया प्रोसेस में डेटा एक संस्करण वर्जन से दूसरे संस्करण में अपग्रेड या कन्वर्ट होता है। अतः इस कार्य के लिए किसी अन्य मॉड्यूल से डाटा प्राप्त करने की आवश्यकता नहीं होगी, बल्कि यह कार्य लगासी लेगासी सिस्टम से लेगा। तो इसका आंसर है अन्य मॉड्यूल से डेटा प्राप्त करना। डेटा की इंटेग्रिटी अखंडता में बाधा आने वाला एक कारण है। डेटा उपलब्धता का पर नियंत्रण, डेटा की असंग असंगति, डेटा का सुरक्षात्मक नियंत्रण, डेटा की अनधिकृति और डेटा की अतिरिक्तता। ठीक है, डेटा की इंटीग्रिटी के आश से आशय आंकड़ों की निरंतरता और शुद्धता है, एक्यूरेसी से है। डेटा की इंटीग्रिटी में बाधा आने का प्रमुख कारण है डेटा की अतिरिक्तता, डाटा रिडंडेंसी। ठीक है, है कैश फाइल्स के कारण कभी-कभी इसकी अखंडता में बाधा आने लगती है। तो इसका आंसर है डेटा की अतिरेकता, ये इसका आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्टोरेज की थोड़ी सी जगह में बहुत सी फाइलों को स्टोर करने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जा सकता है? File adjustment, file copying, file reading, file compatibility या फाइल कंप्रेशन, कंप्रेशन। ठीक है, क्या लगता है आपको?
तो इसका डिटेल्स है, यदि स्टोरेज में जगह कम है तो और बहुत सी फाइल्स को संचित स्टोर करना है तो फाइल को कंप्रेस करके स्टोर करना ही उचित होता है। फाइल कंप्रेशन से फाइल की साइज़ अपेक्षाकृत कम हो जाती है, जिससे थोड़ी सी जगह में अधिक फाइलें स्टोर हो जाती है। तो क्या करना पड़ेगा, फाइल को क्या करना पड़ेगा, कंप्रेस करना पड़ेगा। ये इसका आंसर है। स्टोर्ड प्रोग्राम की अवधारणा किसने शुरू की थी? John von Neumann, Charles Babbage, Blaise Pascal, John Mauchly. चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। कंप्यूटर के संदर्भ में स्टोर्ड प्रोग्राम की अवधारणा कॉन्सेप्ट 1940 के दशक में कंप्यूटर वैज्ञानिक जॉन वॉन न्यूमैन, किसने, अब नया था ना ये, तो कौन किया था, न्यूमैन, नया नया इंसान, नया man, Newman, John von Neumann, ठीक है, ने शुरू किया था। ठीक है, कहाँ गए भैया ये जॉन वॉन न्यूमैन, इन्होंने शुरू किया था। यदि किसी मौजूदा डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे नाम से सेव करना हो तो उसे क्या करना चाहिए? डॉक्यूमेंट को फिर से टाइप करने करें और दूसरा नाम दें, सेव एज कमांड का प्रयोग करें, मूल डॉक्यूमेंट को नए डॉक्यूमेंट में कॉपी और पेस्ट करें और फिर सेव करें। डॉक्यूमेंट को दूसरे स्थान पर कॉपी करने के लिए विंडोज़ एक्सप्लोरर, एक्सप्लोरर का प्रयोग करें और उसका दूसरा नाम दें। चलिए देखते हैं, किसी मौजूदा डॉक्यूमेंट दस्तावेज को दूसरे किसी नाम से किसी ड्राइव, डेस्कटॉप या माई डॉक्यूमेंट में सेव एज कमांड का प्रयोग करके सेव किया जा सकता है। सेव एज कमांड का प्रयोग करके भी इसका आंसर है। देखते हैं आगे, आंकड़ा डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने का रूप क्या कहलाता है? प्रक्रिया, गणना, सूचना, तुलना। ठीक है, चलिए देखते हैं। आंकड़ों डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने, पहुंचाने का रूप सूचना, इंफॉर्मेशन कहलाता है। तो सूचना इसका आंसर होगा। जैसे देखिए मैंने आपको पहले वीडियोस में भी सजेस्ट किया है कि आपने ना स्पीड, वीडियो का स्पीड 1.5x या 1.75x रख सकते हैं तो रखिएगा, तो वीडियो में इंटरेस्ट आपका बना रहेगा, फटाफट सारा चीज़ कंप्लीट होगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि टाइम का इंपॉर्टेंस कितना आपके लिए है। ठीक है, वह व्यक्ति जो कंप्यूटर का इस्तेमाल करता है उसे क्या बोलते हैं? उपयोगकर्ता, वैज्ञानिक, सूचना, अभियंता। अभियंता क्यों बोलेंगे? इंजीनियर्स जरूरी है क्या इंजीनियर्स बोलना उनको? देखते हैं, वह व्यक्ति जो कंप्यूटर्स का प्रयोग करता है उसे उपयोगकर्ता बोलते हैं। यूजर ही तो बोलेंगे, कंप्यूटर यूजर, तो इसे बोलेंगे ए, उपयोगकर्ता।
अनुकरण एक प्रक्रिया है जिसमें प्रक्रिया का, प्रक्रिया पर नियंत्रण रखने के लिए कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है। बाद में प्रक्रिया हेतु कंप्यूटर आंकड़े एकत्रित करता है। वास्तविक भौतिक सिस्टम के सदृश क्रियाएं उत्पन्न करने के लिए कंप्यूटर सिस्टम और प्रोग्राम का प्रयोग किया जाता है। सस्ती दर पर वास्तविक कंप्यूटर का मॉडल तैयार किया जाता है। क्या लगता है इसका आंसर क्या होगा? अनुकरण प्रक्रिया सिमुलेशन प्रोसेस में वास्तविक भौतिक सिस्टम फिजिकल सिस्टम के सदृश क्रियाएं उत्पन्न करने के लिए कंप्यूटर सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। क्या? वास्तविक भौतिक सिस्टम के सदृश क्रियाएं उत्पन्न करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? वास्तविक भौतिक सिस्टम की सदृश क्रियाएं उत्पन्न करने के लिए कंप्यूटर सिस्टम का प्रोग्राम का उपयोग किया जाता है। सी इसका आंसर है। निम्न में से कंप्यूटर की विशेषताएं हैं शुद्धता, गति, विश्वसनीयता या सभी। क्या लगता है? मुझे तो सब लग रहा है। चलिए देखते हैं। कंप्यूटर की विशेषताएं शुद्धता, गति, विश्वसनीयता इत्यादि हैं। तो इसका आंसर होगा सभी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। स्कूल और कॉलेज में अभिलेख तैयार करने के लिए किस प्रकार के कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है? विशिष्ट उद्देश्य कंप्यूटर, सामान्य उद्देश्य कंप्यूटर, ए एंड बी दोनों और इनमें से कोई नहीं। ढूंढते हैं। स्कूल और कॉलेज में अभिलेख तैयार करने के लिए सामान्य उद्देश्य कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। तो देखो बहुत सारे लोग है ना सामान्य विशिष्ट दोनों डाल देंगे तो नहीं है भैया, सामान्य वाला लेवल वाला करते हैं, ठीक है। तो भाई इसका आंसर है विशिष्ट उद्देश्य कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। किसमें? कृषि में, मौसम विज्ञान में, अंतरिक्ष विज्ञान में या सभी में। चलिए ढूंढते हैं इसका आंसर। विशिष्ट उपयोगी उद्देश्य कंप्यूटर का उपयोग कृषि विज्ञान, मौसम विज्ञान, अंतरिक्ष विज्ञान आदि स्थानों में किया जाता है। तो इसका आंसर होगा सभी में। कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? कौन सा? X executing, executing, processing, controlling, understanding, outputting. देखते हैं क्या है इसका आंसर। कंप्यूटर में मानव की तरह सोचने और समझने की क्षमता नहीं होती है, कैपेसिटी नहीं होती है, जबकि वह इनपुट कराए गए डाटा को संसाधित प्रोसेस पर आउटपुट दे सकता है, किंतु अंडरस्टैंडिंग की क्षमता कंप्यूटर में नहीं होती है। वो समझेगा कैसे? वो अंडरस्टैंडिंग नहीं होती कंप्यूटर में भैया। डी इसका आंसर है। निम्न कथनों में से कौन सा कथन गलत है? आप एक ही पर्सनल कंप्यूटर का उपयोग करके तीन से अधिक ईमेल आईडी नहीं बना सकते। पर्सनल कंप्यूटर यूज़ हुआ ना, तीन से अधिक ईमेल आईडी नहीं बना सकते, मुझे लगता है यही सही है। ईमेल आईडी में रिक्त स्थान नहीं हो सकते। एक ईमेल आईडी में केवल एक at the rate one, at the rate तो समझते होगे ना, एट द रेट बोलते हैं वो अपने मतलब जितने ईमेल्स होते हैं ना उसमें ये लगा होता है, कई लोग उसको ए बोलते हैं लेकिन इसको बोला जाता है एट द रेट, ठीक है, एट द रेट वन होना चाहिए।
ईमेल आईडी केस संवेदी सेंसिटिव होता है। क्या लगता है आपको? चलिए ढूंढते हैं इसका आंसर। उपयुक्त दिए गए कथन में आप एक पर्सनल कंप्यूटर का उपयोग करके तीन से अधिक ईमेल आईडी नहीं बना सकते। तो ये इसका आंसर है, ए इसका आंसर है, मतलब ये गलत है, गलत है, कर सकते हैं यूज़। त्रुटि मुक्त गणना करने की क्षमता एक कंप्यूटर की डैश विशेषता का प्रतिनिधित्व करती है। डैश विशेषता का मतलब क्या है? खाली खाली स्थान दिया हुआ है। गति, शुद्धता, आईक्यू, क्षमता। क्या होगा इसका आंसर? ढूंढते हैं। त्रुटि मुक्त एरर फ्री गणना करने की क्षमता एक कंप्यूटर की परिशुद्धता, एक्यूरेसी, ये छुप गया, एक्यूरेसी का वर्णन करता है। कंप्यूटर की विशेष निम्न विशेषताएं हैं। तो पहले यहाँ पर आ गया I Q, I Q से ही होगा आंसर, मैंने वहाँ डाल दिया है। हाई स्पीड उच्च गति, एक्यूरेसी शुद्धता, स्टोरेज कैपेबिलिटी भंडारण क्षमता, वर्स, वर्स, वर्सटैलिटी बहुमुखी प्रतिभा, ई है रिलायबिलिटी स्थिरता, ऑटोमेशन स्वचालन, ठीक है, और रिडक्शन इन पेपर वर्क और कॉस्ट कागजी कार्रवाई में कमी, ठीक है। तो इसका आंसर होगा आई क्यू, ठीक है। आगे देखते हैं, कंप्यूटर के संदर्भ में कंपैटिबिलिटी का क्या अर्थ है? सॉफ्टवेयर प्रयोग, प्रयोक्ता के लिए सही क्रम का, सही क्रम, सही काम कर सक, कर रहा है, यह जॉब को हैंडल करने के लिए वर्सेटाइल है, सॉफ्टवेयर कंप्यूटर पर चलने में समर्थ है, सॉफ्टवेयर पहले इंस्टॉल किया गया सॉफ्टवेयर के साथ ही चल रहा है, सॉफ्टवेयर कंप्यूटर पर स्थायी रूप से उपलब्ध है। चलिए देखते हैं, किसी कंप्यूटर के संदर्भ में किसी सॉफ्टवेयर की सुसंगति, सुसंगता कंपैटिबिलिटी का अर्थ है वह कंप्यूटर, वह सॉफ्टवेयर उस कंप्यूटर पर चलने से संचा-, संचालित होने में समर्थ है। तो इसका आंसर है सॉफ्टवेयर कंप्यूटर पर चलने में समर्थ है, सी इसका आंसर है। चलिए यहाँ पर हमारा टोटली वीडियो कंप्लीट होता है। इससे पहले मैंने जैसे बताया था आपके दो वीडियो ऑल डल चुके हैं, ठीक है, उसे जाकर ज़रूर देखिएगा। ये तीसरा पार्ट लेसन था, ठीक है, पार्ट था। और भी ऐसे Introduction Of Computer के वीडियोस आते रहेंगे, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपको बोलूँगा कि चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। बेल आइकॉन को दबा दबा दीजिएगा, जब भी हमारे वीडियोस अपलोड होंगे तो आप तक तुरंत पहुंच जाएंगे। एंड साथ साथ में है ना प्रिपरेशन बहुत हाई रखिएगा, बिल्कुल वेट मत कीजिएगा कि भाई कब एग्जाम आएगा तो उस लेवल पे हम प्रिपरेशन करेंगे। आप इस लेवल पे आपको प्रिपरेशन होना चाहिए, इस लेवल पे प्रिपरेशन आपका होना चाहिए कि मान लो कल एग्ज़ाम हो और आप बैठे एग्ज़ाम देने तो आपका क्लियर हो जाए। इस लेवल पे आपको अपने आप को प्रिपेयर करना पड़ेगा, वो कंप्यूटर हो या छत्तीसगढ़ हो या इंडियन हो या जो भी हो, जिस लेवल के भी आपके एग्ज़ाम होंगे, हॉस्टल वार्डन हो, एडीओ हो, जो भी हो, आपका प्रिपरेशन हाई लेवल पे आज ही होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए signing out, Saurabh Dewangan, thank you.